Can you just chill out? एक घंटे में आ जाऊंगी। I'm not a kid anymore.
सुनो, बाबा दादी यहाँ आ रहे हैं और 2 महीने यहीं रहेंगे।
नियम अब तुम हमको बताएगा।
सर नाराज हो रहे हैं।
पान थूक के बात करो। तो कब से टॉयलेट में घुसी हो, बाहर निकलो।
वैसे बॉलीवुड स्टार्स के रिलेटिव्स को लॉन्च करने के लिए कुछ लोग 2 घंटे की फिल्में बना डालते हैं, जैसे कि एकता कपूर और छोटे छोटे बच्चों को जिन्हें स्ट्रगल किसके साथ खाते हैं ये पता भी नहीं होता है, उन्हें लॉन्च किया जाता है। और यही हुआ है अभी। दरअसल binny and family नाम की एक फिल्म आ रही है जिसमें नजर आएंगी वरुण धवन की भतीजी Anjini Dhawan, जिनकी ये डेब्यू फिल्म है और इसी फिल्म का ट्रेलर अभी रिलीज हो चुका है। और don't worry, बहुत ही हल्का फुल्का ट्रेलर है ये, मतलब दिमाग को ना बहुत स्ट्रेस देने की जरूरत है नहीं, क्योंकि लिए ये बहुत ही रिलेटेबल टॉपिक है जो कि हम और आप दोनों समझ सकते हैं। तो ये फिल्म बेसिकली जनरेशन गैप के ऊपर बनाई गई है और इस ट्रेलर में यही दिखाया गया है दोस्तों कि अंजिनी यानी बिन्नी नाम की एक लड़की जो यंग जनरेशन जैसे जेन जी जनरेशन से बिलोंग करती है, उसकी एक अलग ही दुनिया है। सिगरेट पीना, पार्टी करना, फ्रेंड्स के साथ मस्ती मजाक करना, घर लेट आना, यही उसकी जिंदगी है। उसे बस आजाद रहना है, पर उसके अपने पेरेंट्स के साथ ही जम नहीं रही है। ऐसे में एक दिन जब उसके दादा दादी इंडिया से उनके घर आने वाले हैं, ये न्यूज जब उसे मालूम चलती है तब उसकी आजादी खतरे में है, ऐसा उसे लगने लगता है। अब उसके दादाजी के कैरेक्टर में हमें नजर आते हैं Pankaj Kapur और दादी बनी है हिमानी शिवपुरी। और इसमें एयरपोर्ट पर पंकज जी का बिहारी एक्सेंट सुनकर ना आप बिल्कुल खुश हो जाओगे। पर जब ये अपने बेटे के घर यानी कि बिन्नी के फादर, जिनका कैरेक्टर निभा रहे हैं Rajesh Kumar, उनके घर में आते हैं तो बिन्नी मैडम को परेशानी होने लगती है। उसे ऐसा लगने लगता है कि वो किसी मिसमैच वाले जोन में चली गई है, क्योंकि दादा दादी वाली जनरेशन, उनका टाइम और यंग जनरेशन का टाइम ये बिल्कुल मैच नहीं हो सकता है, ऐसा उसे लगता है। तो दोस्तों इस ट्रेलर से यही समझ में आता है कि बिन्नी के ग्रैंड पेरेंट्स को बिन्नी की दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता है और बिन्नी को उनकी दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता है, बल्कि इस लड़की को तो लिहाज नाम का मीनिंग भी नहीं पता है। बताओ अब क्या करें इसका। और ये अपना बॉलीवुड डेब्यू कर रही है और इसका एक्सेंट तो देखिए, फॉरेन कंट्री का एक्सेंट क्या ऐसा होता है? अरे इसकी डबिंग के लिए तो श्रद्धा कपूर को लेना चाहिए था ना, वो बिल्कुल मस्त डबिंग करती है। खैर, पर छोटी बच्ची समझकर हम इसे माफ कर रहे हैं। पर ये ट्रेलर शुरुआत से थोड़ा आपको कॉमेडी दिखाई देगा, फिर इसमें इमोशनल ड्रामा नजर आएगा और ट्रेलर एंड होते होते हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज भी बताया जाएगा। जी हाँ, जिसे हर पेरेंट्स को सुनना चाहिए। और वो मैसेज ये होता है दोस्तों कि हर फैमिली में जब कम्युनिकेशन गैप होता है या फिर दो जनरेशन्स में कम्युनिकेशन गैप होता है या फिर वो बढ़ता ही जाता है, तब वहां पर प्रॉब्लम्स की माला शुरू होती है। तो फन, कॉमेडी एंड कॉम्प्लेक्स, इन तीनों चीजों को इस ट्रेलर में दिखाया गया है और इस फिल्म में भी यही सब देखने को मिलने वाला है। पर कंसेप्ट वैसा कुछ नया तो नहीं है और एकता कपूर को कुछ नया लाने का शायद मन भी नहीं कर रहा है। पैसा है उनके पास तो फिर बस लगा रही है किसी भी फिल्म पर।
पर भाई अगर ऐसा ही है तो ये पैसा थोड़ा सा बांट दो, शायद पुण्य कमा लोगे आप। वेल, शायद हमारी तरह आपको भी ऐसा ही लगने वाला है ट्रेलर देखने के बाद, तो इसे जरूर देखिएगा और फिर हमें कमेंट्स में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें।
Become an actor in Bollywood. WhatsApp hi to 88288 588.